ज्योतिष शास्त्र में मंगल ग्रह को भूमि, क्रोध, रक्त, शौर्य और पराक्रम का कारक माना जाता है। इसलिए जब भी मंगल ग्रह की चाल में बदलाव होता है तो इन सेक्टरों पर खास प्रभाव पड़ता है। मंगल ग्रह 28 दिसंबर को धनु राशि में प्रवेश करेंगे। धनु राशि पर गुरु ग्रह का आधिपत्य है और मंगल और गुरु ग्रह में मित्रता का भाव है, इसलिए इस गोचर का प्रभाव सभी राशियों के जातकों पर देखने को मिलेगा। लेकिन तीन राशियां ऐसी हैं जिनको इस दौरान आकस्मिक धन लाभ और जमीन जायदाद का लाभ मिल सकता है। आइए जानते हैं कौन सी है ये राशियां। वृश्चिक राशि के लिए मंगल ग्रह का राशि परिवर्तन शुभ फलदायी साबित हो सकता है, क्योंकि एक तो मंगल ग्रह वृश्चिक राशि का स्वामी है, साथ ही मंगल ग्रह वृश्चिक राशि से धन भाव का स्वामी भी है। इसलिए इस समय वृश्चिक राशि के जातकों को समय-समय पर आकस्मिक धन की प्राप्ति होगी। वहीं इस समय उनके साहस और पराक्रम में भी वृद्धि होगी। वहीं आमदनी में वृद्धि के नए-नए मार्ग बनेंगे। अगर वृश्चिक राशि के जातक जमीन खरीदने की योजना बना रहे हैं तो यह उनके लिए अच्छा रहेगा। भविष्य में इसके कई फायदे भी मिलेंगे। साथ ही मंगल ग्रह वृश्चिक राशि से छठे भाव का स्वामी भी है, इसलिए इस समय वृश्चिक राशि के जातकों को कोर्ट कचहरी के मामलों में सफलता मिल सकती है। शत्रुओं पर विजय मिलेगी। मंगल ग्रह के गोचर से सिंह राशि के लोगों के अच्छे दिन शुरू हो सकते हैं, क्योंकि मंगल ग्रह संचरण सिंह राशि से पंचम भाव पर होने जा रहा है। इसलिए इस समय सिंह राशि के जातकों को संतान से संबंधित कोई शुभ समाचार मिल सकता है। वहीं अटके धन की प्राप्ति भी होगी। काम के सिलसिले में विदेश यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं, जिससे सिंह राशि के जातकों के करियर में तरक्की होगी। साथ ही अगर सिंह राशि के जातकों का प्रेम संबंध चल रहा है तो उसमें उन्हें सफलता मिल सकती है। वहीं प्रेम संबंध विवाह में तब्दील हो सकता है। नौकरी पेशा जातकों को अधिकारियों और टीम के सदस्यों का पूरा सहयोग मिलेगा और वे आसानी से सभी प्रोजेक्ट को पूरा करने में सक्षम होंगे। धनु राशि के लिए मंगल ग्रह का राशि परिवर्तन अनुकूल सिद्ध हो सकता है, क्योंकि यह गोचर धनु राशि से लग्न भाव पर होने जा रहा है। इसलिए इस समय धनु राशि के जातकों के आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। साथ ही वे किसी भी तरह के कंफ्यूजन से दूर रहेंगे और लक्ष्यों को प्राप्त करेंगे। उनका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, जिससे वे ऊर्जावान महसूस करेंगे। वहीं इस समय शादीशुदा लोगों का वैवाहिक जीवन खुशनुमा रहेगा। वहीं जीवन साथी के साथ अगर कोई अनबन चल रही है तो वह खत्म हो जाएगी और रिश्ता अच्छा रहेगा। साथ ही इस समय धनु राशि के जातक कोई वाहन और प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। कुल मिलाकर मंगल ग्रह के गोचर से वृश्चिक, सिंह और धनु राशि के जातकों को आकस्मिक धन लाभ और जमीन जायदाद का लाभ मिल सकता है। इन राशियों के जातकों को इस अवधि में अपने लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए और कड़ी मेहनत करनी चाहिए।